नमस्कार, मैं हूं अमृता निमेश जैन और आप देख रहे हैं anaadi tv. बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ जो कि उत्तर प्रदेश की राजधानी Lucknow से मिल रही है। ग्लोबल इन्वेस्टर समिट की तैयारियों को लेकर आज बैठक होने जा रही है। वृंदावन योजना कार्यक्रम स्थल में 3 बजे बैठक होगी। औद्योगिक विकास मंत्री नंद गोपाल गुप्ता नंदी मुख्य रूप से मौजूद रहेंगे। तो ग्लोबल इन्वेस्टर समिट की तैयारियों को लेकर आज बैठक होने जा रही है। वृंदावन योजना कार्यक्रम स्थल में 3 बजे ये बैठक होगी। औद्योगिक विकास मंत्री नंद गोपाल गुप्ता नंदी इस बैठक में मौजूद रहेंगे। तो चलिए ज्यादा जानकारी के लिए रुख करते संवाददाता अमरेंद्र प्रताप सिंह की। और अमरेंद्र, ग्लोबल इन्वेस्टर समिट की तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी हैं और आज इसे लेकर बैठक भी हो रही है।
अमृता जी देखिए, 10 और 11 और 12 फरवरी को राजधानी Lucknow में ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन है। उससे पहले आज की ये बेहद महत्वपूर्ण बैठक है। नंद गोपाल गुप्ता नंदी जो कि औद्योगिक विकास विभाग के मंत्री हैं, उन्हीं का विभाग जो है ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का जो है वो नोडल विभाग है। उसी विभाग के द्वारा मूल रूप से ये GIS जो है इसका आयोजन किया जा रहा है। और ऐसे में ये जो बैठक वृंदावन योजना के उस मैदान पर होने जा रही है जहां डिफेंस एक्सपो जैसा कार्यक्रम हो चुका है। निश्चित रूप से इन्वेस्टर समिट के दौरान भी यहाँ पर एक बड़ी प्रदर्शनी लगाई जाएगी जिसमें उत्तर प्रदेश में उद्योगों को लेकर क्या कुछ सुविधाएं इन्वेस्टर्स को दी जा सकती हैं, इन सभी चीजों का प्रदर्शन किया जाएगा। तो ऐसे में ये बैठक बेहद महत्वपूर्ण है। मंत्री नंद गोपाल गुप्ता नंदी के साथ ढेर सारे अधिकारी और उनके अलावा जो अन्य विभाग कोऑर्डिनेशन करेंगे GIS में, ये सब इस बैठक में अमृता जी शामिल होने वाले हैं और ये बेहद महत्वपूर्ण बैठक।
चलिए बने रहिए आप हमारे साथ अमरिंद्र, आपसे और जानकारी हम लेंगे। तो बता दें जी, बैठक काफी महत्वपूर्ण मानी जा रही है क्योंकि निरीक्षण करने भी गोपाल गुप्ता नंदी कई बार पहुंच चुके हैं और आज भी निरीक्षण करेंगे। इसके साथ ही 3 बजे उसके बाद वो बैठक लेंगे। इसके साथ ही फीडबैक भी लिया जाएगा, क्या कुछ तैयारियां जो हुई हैं उसमें अगर कोई खामी है या कोई कमी रह गई उसको लेकर आज बैठक की जाएगी और उससे जल्द से जल्द दुरुस्त करने की भी इस बैठक में बात कही जाएगी। और आज ग्लोबल इन्वेस्टर समिट की तैयारियों को लेकर जो बैठक होने जा रही है उसमें मंत्री नंद गोपाल गुप्ता नंदी मुख्य तौर पर मौजूद रहेंगे और फीडबैक लेंगे कितनी तैयारियां लगभग अब पूरी हो चुकी, क्योंकि कुछ ही दिन का समय बचा है और Lucknow में ग्लोबल इन्वेस्टर समिट होने जा रहा है। चलिए बात करते हैं अगली बड़ी खबर की जो कि Lucknow से मिल रही है, जहां पर प्रदेश के 35 डॉक्टरों के तबादले निरस्त किए गए हैं। डॉक्टरों का 30 जून 2022 को स्थानांतरण था। कार्यभार ग्रहण न करने पर तबादले किए गए निरस्त। तबादलों में नीति का अनुपालन नहीं किया गया। 200 से अधिक डॉक्टरों ने कार्यभार ग्रहण नहीं किया था, जिसके बाद उनके जो तबादले हैं वो निरस्त कर दिए गए हैं। चलिए ज्यादा जानकारी के लिए रुख करते संवाददाता अमरेंद्र की ओर। अमरेंद्र, प्रदेश के 35 डॉक्टरों के तबादले अब निरस्त कर दिए गए हैं, क्या कुछ जानकारी?
जी, ये तबादले लगभग 400 तबादले एक साथ हुए थे। उत्तर प्रदेश में डॉक्टरों की वैसे ही भारी कमी है। प्रदेश की जनसंख्या को देखते हुए लगभग आज डेट में 5 से 6 हजार डॉक्टर्स कम हैं, डॉक्टरों के पद खाली हैं और ऐसे में जो 400 से 500 तबादले किए गए थे जिनको लेकर आपत्ति थी डॉक्टरों को। डॉक्टरों का कहना है कि जो तबादला नीति है प्रदेश सरकार की, ये तबादले उस नीति के आधार पर नहीं किए गए, ये तबादले मनमाने तरीके से किए गए और ऐसे में लगभग 200 डॉक्टर्स ने ज्वाइन नहीं किया था, उनका तबादला होकर के जहां उन्हें भेजा गया था वहां पर उन्होंने अपना कार्यभार नहीं ग्रहण किया था और अब उसी के तहत सरकार ने डॉक्टरों के साथ में एक तरीके से समझौता करते हुए लगभग 35 डॉक्टरों का तबादला निरस्त कर दिया है और उन्हें जहां पर वो अपनी सुविधा से कार्य करना चाहते हैं वहां कार्य करने का मौका दिया है, क्योंकि उन जगहों पे भी डॉक्टर्स की जरूरत है और ऐसे में संभावना बनी है कि और भी तबादले निरस्त किए जा सकते हैं डॉक्टरों की कमी को देखते हुए। कुल मिलाकर ये जान लीजिए कि मरीजों की सुविधा के लिए डॉक्टर्स की तैनाती दूर दराज इलाकों में भी की जाती है, लेकिन डॉक्टर्स क्योंकि कम है और ऐसे में डॉक्टरों का जो है वो कमी होने से डॉक्टरों की बात मानने के लिए सरकार को इस तरीके से मजबूर होना पड़ रहा है और ये तबादले उसी के तहत निरस्त किए गए हैं। अमृता जी।
बिल्कुल अमरिंद्र, जिस तरह से उत्तर प्रदेश की आबादी और उसे देखते हुए कम से कम 4 से 5 हजार डॉक्टरों की कमी और उसे अब जिस तरह से 30 जून को डॉक्टरों के तबादले से राज्य में बवाल मच गया था और तबादले के एक साल के भीतर कई डॉक्टरों का तबादला कर दिया गया था, जबकि 2 साल से कम का सेवाकाल भी कई डॉक्टरों का नाम तबादला सूची में आ गया था, जो तबादला नीति के प्रावधान के खिलाफ था और अब जो तबादले उन्हें निरस्त कर दिया गया है। कार्यभार ग्रहण का ना करने पर ये तबादले किए गए और निरस्त, और 200 से अधिक डॉक्टरों ने कार्यभार ग्रहण नहीं किया था। बने रहिए आप हमारे साथ अमरेंद्र, और जानकारी हम आपसे लेते रहेंगे। चलिए अब आपको बता दें कि हजरतगंज की सैर अब सुकून भरी रहने वाली है। हजरतगंज में वेले पार्किंग की सुविधा जल्द मिलेगी। 6 फरवरी से वेले पार्किंग की सुविधा शुरू होने जा रही है। नगर निगम ने एक निजी कंपनी को इसकी जिम्मेदारी सौंपी है। वेले पार्किंग सुविधा के लिए डाउनलोड अब ऐप करना होगा, जिसके चलते आपको ये जो सुविधा है वो मिल सकेगी। ऐप के माध्यम से पार्किंग में गाड़ी पहुंच जाएगी। सुविधा के लिए पार्किंग शुल्क के अलावा 30 रुपए देने होंगे, यानी कि 30 रुपए का भुगतान आपको करना होगा। 5 मंजिला पार्किंग में एक तल से प्रयोग के तौर पर इसकी शुरुआत की गई है। प्रयोग सफल होने पर सभी भूमिगत पार्किंग में इसे लागू कर दिया जाएगा। चलिए ज्यादा जानकारी के लिए रुख करते संवाददाता अमरेंद्र प्रताप सिंह की। और अमरेंद्र, अब हजरतगंज की जो सैर है अब काफी सुकून भरी होने वाली है, इसे लेकर क्या कुछ जानकारी?
ये एक निजी कंपनी के द्वारा बनाई गई ऐप है और ये नगर निगम के साथ मिलकर के इस ऐप को बनाया है निजी कंपनी ने। पहले पार्किंग नाम की ये ऐप जो है इसको 6 फरवरी को लॉन्च किया जाएगा और उसके बाद एक सुविधा होगी कि हजरतगंज इलाके में जो भी लोग अपने कार्यों से जाते हैं, वहां पर खरीदारी करने जाते हैं या अन्य किसी कार्य से हजरतगंज इलाके में जाते हैं, क्योंकि राजधानी Lucknow का सबसे व्यस्ततम इलाका हजरतगंज है, सबसे VVIP इलाका हजरतगंज है। इसी इलाके में विधानसभा है, इसी इलाके में सचिवालय है, इसी इलाके में मुख्यमंत्री कार्यालय लोक भवन है, सत्ता में जो पार्टी है भारतीय जनता पार्टी उसका कार्यालय भी यहीं पे है। और इसके अलावा ढेर सारे बड़े शोरूम, बड़े मार्केट के दुकानदारों का अपना जो है वो डिस्प्ले भी इसी एरिया में है। राजधानी Lucknow में लंबे समय से हजरतगंज को सबसे VVIP, सबसे मुख्य सेंट्रल एरिया माना जाता है और ऐसे में यहाँ पर ढेर सारा फुटफॉल होता है, बड़ी संख्या में गाड़ियां भी लेकर लोग जाते हैं और यहाँ पर ऐसे में जाम की जो स्थिति बनती है उससे निजात पाने के लिए और लोग बाग यहाँ वहाँ अपनी गाड़ियां न पार्क करें, इसके लिए ये सुविधा नगर निगम जो है 6 फरवरी से चालू करने जा रहा है। और ये आपके मोबाइल पर ऐप जब होगी तो आप इसको डाउनलोड करके और वहां पहुंचने के बाद तत्काल आप पर एक मैसेज डालेंगे अपनी गाड़ी की पार्किंग के लिए और पहले पार्किंग से संबंधित लोग जो है तत्काल आपकी गाड़ी पर पहुंचेंगे, आपकी गाड़ी को लेकर के वो पार्किंग में जाकर लगाएंगे और जब आप उन्हें मैसेज दोबारा करोगे, दोबारा कॉल करोगे तो गाड़ी आपके लेके उसी स्थान पे आ जाएंगे। इस तरह लोगों को खुद पार्किंग के लिए अपना समय बर्बाद नहीं करना पड़ेगा, ना पार्किंग में गाड़ी ले जाने और निकालने की दिक्कत झेलनी पड़ेगी। ये काम ये पहले पार्किंग से संबंधित लोग करेंगे और लोगों को इस सुविधा के लिए मात्र 30 रुपए का भुगतान करना होगा। नगर निगम ने फिलहाल ये ठाना है कि यदि ये सुविधा हजरतगंज में सफल होती है तो राजधानी Lucknow के अन्य व्यस्ततम इलाकों की पार्किंग में भी इसको लागू किया जाएगा। फिलहाल ये पायलट प्रोजेक्ट के रूप में हजरतगंज इलाके में लागू करने जा रहा है नगर निगम। अमृता जी।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया अमरेंद्र तमाम जानकारी के लिए। तो बता दें कि पहले अपने जोखिम पर हजरतगंज में पार्किंग की जाती थी प्रवेश के लिए, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। और कहीं ना कहीं कई बार ऐसा भी देखने को मिला है कि 24 घंटे से अधिक सड़कों पर रात भर के लिए जो पार्किंग है वो प्रतिबंध कर दी जाती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। एक बड़ी राहत जो है वहां लोग पहुंचते हैं शॉपिंग के लिए, उन्हें मिलने वाली है। जो भी कामकाज के लिए वहां पहुंचते हैं लोग आए दिन, उन्हें एक बड़ी राहत मिलेगी। अब सुविधा की जाएगी पार्किंग की और पार्किंग शुल्क के लिए 30 रुपए प्रदान करने होंगे, भुगतान करने होंगे। और अगर ये प्रयोग सफल रहा तो उसके बाद भूमिगत पार्किंग इसे लागू कर दिया जाएगा। और हजरतगंज में अब जिस तरह से वैले पार्किंग की सुविधा शुरू की गई है, एक बड़ी राहत वहां पे जो लोग पहुंचते हैं उनको मिलने वाली है।